हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है IBS शिमला के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम करने वाले हैं SSC GD previous year question का LECTURE-4। अ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। इस सेशन के अंदर हम करने वाले हैं जीडी के एग्जाम के अंदर प्रीवियस ईयर के अंदर जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस को हम इस क्लास के अंदर करेंगे। चलिए चलते हैं हमारे आज के क्वेश्चंस पे। देखिए पहला क्वेश्चन ये है, इस क्वेश्चन के अंदर देखिए क्या दिया है। देखिए कैसे इस क्वेश्चन को करेंगे। The mark price of an article is 200। अंकित मूल्य कितना है? 200 रुपए है। ठीक है, 200 रुपए क्या है? मार्क प्राइस है किसी आर्टिकल का। And the discount offered is 12%। Discount कितना दिया? 12% का। तो मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देते हैं तो मार्क प्राइस अगर 100 है तो सेलिंग प्राइस बन जाएगा 88, 12% का डिस्काउंट देने के बाद। उसके बाद क्या बोला है? The profit percentage of the article is 10%, then what is the cost price of article. Profit percentage कितना है? 10% है। अगर कॉस्ट प्राइस 100 है तो सेलिंग प्राइस होगा 110, तभी तो 10 का प्रॉफिट आएगा। रेशियो में इसे कन्वर्ट कर देते, ये आ गया 10 रेशियो 11। अब यहां पे सेलिंग प्राइस कितना है? 88, यहां पे कितना? 11। तो सेलिंग प्राइस डिफरेंट तो नहीं हो सकता है एक ही आर्टिकल का। सेलिंग प्राइस को सेम बनाना है तो यहां कर दिया मल्टीप्लाई 8 से। यहां मल्टीप्लाई 8 से किया तो यहां भी मल्टीप्लाई 8 से करना होगा, क्योंकि दोनों मैंने क्या है रेशियोज इनका क्या है, दोनों का रेशियो निकाला है 11 रेशियो 10। तो इसको मल्टीप्लाई 8 से किया तो इसको भी 8 से मल्टीप्लाई करूंगा। 11 इंटू 8 88, 8 इंटू 10 80। तो कॉस्ट प्राइस आ गया अस्सी एक्स, अठासी एक्स, सौ एक्स। मार्क प्राइस सौ एक्स, सेलिंग प्राइस अठासी एक्स, कॉस्ट प्राइस अस्सी एक्स। अब देखिए आपके पास मार्क प्राइस गिवन था कितना? 200। 200 रुपए मार्क प्राइस गिवन था, तो 100 एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा? 200। एक्स का वैल्यू आ जाएगा 200 बटे 100, एक्स आ जाएगा 2।
ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस। क्या निकालना है? कॉस्ट प्राइस हमें निकालना है। कॉस्ट प्राइस कितना है? अस्सी एक्स। तो अस्सी एक्स का मतलब क्या हो जाएगा? अस्सी गुणा एक्स का वैल्यू दो, अस्सी गुणा दो एक सौ साठ, तो उत्तर आ जाएगा एक सौ साठ रुपए। क्लियर है? उत्तर आ जाएगा एक सौ साठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इस क्वेश्चन को देखिए। चलिए नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, सिंपल है। पहले देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, माइनस किया, सॉरी प्लस किया आठ से, यहाँ पे माइनस किया कितने से, एक सौ पचास एक सौ तेईस हो गया, मतलब माइनस सत्ताईस। यहाँ प्लस किया कितने से, चौसठ से, यहाँ पे माइनस किया पांच बारह एक सौ पच्चीस से माइनस किया, आठ प्लस माइनस सताइस प्लस चौसठ माइनस एक सौ पच्चीस, मतलब ये है दो का क्यूब, दो के क्यूब से प्लस, तीन के क्यूब से माइनस, चार के क्यूब से प्लस, पांच के क्यूब से माइनस, तो छह के क्यूब से करेंगे प्लस, छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह, दो सौ सोलह प्लस कर दिया बासठ में, तो बासठ जमा दो सौ सोलह कितना आ जाएगा, बासठ जमा दो सौ सोलह होता है दो सौ अठहत्तर। क्लियर है, आंसर आ जाएगा दो सौ अठहत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, Rohit buys an old bat for twenty three hundred twenty, पुराना बल्ला कितने में खरीदा, तेईस सौ बीस में, and spends twenty rupee, rupees one eighty on its repairing. ठीक है, कितना एक सौ अस्सी रुपए इसको रिपेयर करने में लगा दिया, एक सौ अस्सी रुपए रिपेयर करने में लगा, तो एक सौ अस्सी रुपए भी इसी में ऐड कर दूंगा। If he sells it for twenty four hundred then what is the loss percentage. अगर चौबीस सौ में उसे बेच दिया, कितने में बेचा, चौबीस सौ में, तो लॉस कितना हुआ। तो देखिए कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा, लागत कितना आ जाएगा, जितने में उसने खरीदा और साथ में जितना उसने उसे रिपेयर करने पे खर्चा किया, तो कितना हो गया तेईस सौ बीस प्लस एक सौ अस्सी, पच्चीस सौ। पच्चीस सौ का लागत था, पच्चीस सौ उस बल्ले पे लागत थी और चौबीस सौ में उसे बेच दिया, तो कितना घाटा हुआ, सौ रुपए का। सौ रुपए का घाटा किस पे, पच्चीस सौ पे, गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, तो उत्तर आ जाएगा चार परसेंट, चार परसेंट का नुकसान होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, इसे देखिए।
कोडेड ब्लड रिलेशन है, मतलब आई मल्टीप्लाई जे का मतलब है means I is mother of J, मतलब मल्टीप्लाई का मतलब mother. I plus J means I is husband of J, मतलब प्लस का मतलब क्या है, husband. I divide by J means I is sister of J, divide का मीनिंग है sister. I minus J means I is brother of J, minus का मतलब है ब्रदर। तो देखिए यहां पे हमारे पास कोड दिया है तो इसे बनाते हैं। Q divide X, Q is sister of X, X plus Y, plus का मतलब हस्बैंड एक्स, हस्बैंड है किसका, वाई का, तो वाई वाइफ होगी उसकी। वाई मल्टीप्लाई जेड मतलब वाई मदर ऑफ जेड। अब पूछा क्या है, how Q is related to Z, Q Z से कैसे रिलेटेड है, तो देखिए क्यू क्या है, जेड के फादर, फादर की सिस्टर, तो क्या आ जाएगा फादर्स सिस्टर, या ऑप्शन में आंट दिया होता तो वो भी हम कर देते, ठीक है। यहां फादर सिस्टर था तो आंसर आ जाएगा फादर्स सिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन देखिए, चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। Selling price of an article is 5175, discount of 25% is offered, what is the mark price of the article? देखिए सेलिंग प्राइस कितना है किसी आर्टिकल का, वो है 5175, और डिस्काउंट दिया 25 का, तो मार्क प्राइस पे डिस्काउंट दिया होगा, 25 का डिस्काउंट दिया तो 100 का था तो 75 का बेचा, तो रेशियो निकाल लेते हैं, ये चार रेशियो तीन आ गया, मतलब चार एक्स तीन एक्स, ठीक है। काट दिया 25 के टेबल से मैंने दोनों को, तो मेरे पास दिया क्या है, सेलिंग प्राइस दिया और मैंने निकालना है मार्क प्राइस, अंकित मूल्य निकालना है मुझे। तो तीन एक्स का वैल्यू दिया है कितना, इक्यावन सौ पचहत्तर, तो तीन एक्स का वैल्यू इक्यावन सौ पचहत्तर, तो एक्स इक्वल टू इक्यावन सौ पचहत्तर डिवाइड बाय तीन कितना आ जाएगा, सतारह तीन इक्यावन, दो तीन छह, पांच तीन पंद्रह, सतारह सौ पच्चीस। तो एक्स का वैल्यू आ गया 1725, मुझे निकालना है मार्क प्राइस, मतलब फोर एक्स, क्या निकालना है फोर एक्स, तो फोर एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, फोर इंटू एक्स का वैल्यू, अ, वन सेवन टू फाइव, तो सतारह चौके अठासठ, पच्चीस चौके सौ, अठासठ और एक उनहत्तर, उनहत्तर सौ आ गया इसका आंसर। क्लियर है, 6900 आ जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए क्वेश्चन देखिए, देखिए क्या दिया इसके अंदर, a student score 75% in a test and get 30 marks more than another student who scored 60%. What is the maximum marks in the test? देखिए एक स्टूडेंट ने लिए 75% और दूसरे ने लिए 60%। कितने ज्यादा लिए इसने? 15% ज्यादा लिए इसने, बट यहां तो दिया है कितना, 30 मार्क्स ज्यादा लिए, तो 15% का मतलब 30, तो 1% का मतलब कितना आ जाएगा, 30 बटे पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, एक परसेंट का मतलब 2, तो 100% का वैल्यू निकालना है मुझे, तो 100 से गुणा कर दिया, यहां 100 गुणा 1%, 100% हो गया, 2 गुणा 100 कितना आ जाएगा, 200। तो मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे, 200। आंसर क्या आ जाएगा, 200। क्लियर है? तो ये आ जाएगा इसका आंसर। चलिए तो चलिए तो ये था पूरा सेशन आज का। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो सीरीज चल रहा है, ये वीडियोस अगर आपको, अ, अच्छे लग रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, तो आप इन वीडियोस को लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर-, करिएगा। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट PYQ की वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।